हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Victus Laptop Mein हम फ़ैन को कंट्रोल कैसे करें, इसमें जो फ़ैन लगा है, पंखा लगा है इसके अंदर, उसको कंट्रोल कैसे करें, उसकी स्पीड कम ज़्यादा कैसे करें, आइए जानते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़, अगर आपका रूम का टेम्परेचर अच्छा खासा है, यानी कि 20-22 डिग्री है या ठंड है, तो उसका फ़ैन ऑटोमेटिक चलता है, पर हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, बताऊंगा मैं आपको आगे। तो इसमें फ़ैन की ज़रूरत नहीं होती। फिर अगर आपको इसका फ़ैन चलाना ही है और कूल डाउन करना है, उससे फ़र्क पड़ता है, मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। देखिए, आपको आपके कीबोर्ड पे एक बटन मिलेगा, ये वाला ओमेन, ये देखिए इस पर एक ये डायमंड बना हुआ है, ये वाला, इसे प्रेस करें, यहाँ पे ऐसा पेज आपके पास आ जाएगा। यहाँ पे अगर यहाँ से ना आए तो आपको क्या करना है, यहाँ पे विंडो बटन में जाना है, सर्च करना है ओमेन, ओमेन सर्च करना है। देखिए आ चुका है। तो आप इसे ओपन करोगे तो यही पेज खुलेगा जो मैंने खोला है अभी। देखिए आपको मिलेगा यहाँ पे विक्टस लैपटॉप। अगर आपका ये एप्लीकेशन अपडेट मांगता है तो अपडेट कर लीजिएगा नेट से कनेक्ट करके। आपको यहाँ मिलेगा परफॉर्मेंस कंट्रोल, इस पर आते हैं। आप ध्यान से सुनिए पहले, अभी कोई आवाज़ नहीं है, अभी लैपटॉप के फ़ैन की कोई आवाज़ नहीं है। ध्यान सुनाता हूँ मैं आपको, तो अभी कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। अब मैं आपको उसका फ़ैन ऑन करता हूँ, फिर बताता हूँ। देखिए इसका जो टेम्परेचर है वो भी पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस हो रहा है। तो आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पे रहना है, सबसे पहले परफॉर्मेंस कंट्रोल पे आना है। फोकस करता हूँ, अगर भूल जाओ यानी आप दिखा ना दे आपको तो पढ़ के बता रहा हूँ। परफॉर्मेंस कंट्रोल पर रहेगा, डिफ़ॉल्ट पे आना है और फ़ैन स्पीड को आपको मैक्सिमम कर देना है और थोड़ा सा करना है वेट, मेरा जो फ़ैन है वो चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा फ़ैन ऑन हो चुका है, आवाज़ आएगी, मैं आपको पास से फिर से सुनाता हूँ। तो शायद आपको आवाज़ आ रही होगी, फ़ैन अच्छा खासा चल चुका है, स्पीड दे रहा है अच्छे खासे से। यहाँ पे फ़ैन की स्पीड आ रही है, उसकी आवाज़ आ रही है और इसका फ़ायदा भी होता है। देखिए यहाँ पे मेरा जो लैपटॉप है, मैं अपने कैमरे को स्टैंड पे लगाता हूँ। जो मेरा लैपटॉप है वो भी 40 डिग्री उनतालीस डिग्री पे आ चुका है। अब मैं थोड़ी देर इसको चला के रखूँगा तो ये कम होता रहेगा और मेरा जो लैपटॉप है वो कूल डाउन हो जाएगा। वैसे तो मेरे रूम में एसी भी चल रहा है, मेरा रूम का जो टेम्परेचर है अभी एसी का वो 20 पर है। मैं आपको दिखाई देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। तो देखिए यही चल रहा है और वो 20 पर है और यहाँ पे सैंतीस पे आ चुका है ये, क्योंकि लैपटॉप थोड़ा परफॉर्मेंस तो लेगा ही। आपको लग रहा होगा कि 20 पे है तो 20 क्यों नहीं है यहाँ पे, ऐसा नहीं होता। तो यहाँ पे हो चुका है और फ़ैन मेरा अच्छा खासा स्पीड दे रहा है। ऐसे आप भी कर सकते हो, फ़ैन की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।